Hello guys, good morning to all of you and welcome to all in Highness Academy. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हम लोग नाइन्थ एंड टेंथ मार्च के करंट अफेयर्स को डिस्कस करने वाले हैं। सो, जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं और जिन्होंने भी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को प्रेस कर दे। सो, दोस्तों आप इसे एंड तक देखिएगा क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया गया है। सो, इसी के साथ आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य यूनियन टेरिटरीज ने बालिका शिक्षा के लिए सुपर पचहत्तर छात्रवृत्ति योजना शुरू किया गया है? सो यह जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा हाल ही में यह स्कीम को लाया गया, स्कॉलरशिप स्कीम को लाया गया ताकि बालिका शिक्षा है उसे और उन्नति दिया जाए और बढ़ावा दिया जाए। Next, tribes in Jammu and Kashmir means tribes जो भी पीपल्स यहाँ रहते हैं उनकी बात करें तो बोरपका, ड्रॉपका, डार, सीन, चंगपा, पुरिगपा, गुज्जर, बकरवाल, गाड़ी एंड सीपी जो है ये समुदाय के लोग यहाँ पे रहते हैं जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने किस देश से चार हीरोन यूएवीएस की लीज पर लिया है? So Indian Army has leased four Heron UAVs from which country? So यह इजराइल के द्वारा और इजराइल इजराइल के ए, से लिया गया है इस चार Heron UAVS। And Israel की बात करें तो इनके पीएम बेंजामिन नेतन्याहू है एंड कैपिटल जेरूसलम है। करेंसी की बात करें तो सेकेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का क्या स्थान रहा? सो इस लिस्ट में और इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2021 लिस्ट में 121 रैंक रहा है इंडिया का एंड इस लिस्ट में फर्स्ट रैंक सिंगापुर का रहा है एंड इंडिया को मोस्टली अनफ्री कैटेगरी में रखा जाता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम उन्नत हल्के टर्पीडो का नाम क्या है जिसका भारत ने सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया है? सो, इसका नाम सायना है एंड यह एडवांस्ड लाइटवेट टॉरपीडो है जो कि इंडिया के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है। सायना की बात करें, सैन्या की बात करें तो यह इंडक्ट और इंडक्ट किया गया है इंडियन नेवी में, मीन्स इसको इंडियन नेवी में शामिल किया गया एंड इसका रेंज रहा 19 किलोमीटर, इसका रेंज है 19 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेंडर बजट को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? सो यह आंध्र प्रदेश है जो कि जेंडर बजट लाया गया इनके राज्य में। जेंडर बजट की बात करें तो इसका मेन पर्पज है कि सर्विस, बेटर सर्विस प्रोवाइड किया जा सके वुमेन्स को एंड इसके अलावा एक और प्रोग्राम को यहाँ लाया गया, स्वेच्छा प्रोग्राम, जो कि मेंस्ट्रुअल हाइजीन है एडोलेसेंट गर्ल्स को, उनके ऊपर ध्यान दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने महिलाओं के लिए गरिमा सेविंग अकाउंट लॉन्च किया? सो यह उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा इसे लॉन्च किया गया एंड उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस के बारे में बात करें तो M D and C E O Nitin Chugh है and tag line build a better life, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शीर्ष twenty global women of excellence award 2021 से किसे नवाजा गया? सो यह डॉक्टर टी सुंदरराजन है जिसे इस अवार्ड से नवाजा गया। एंड इस अवार्ड की बात करें तो यह रिप्रेजेंट यूएसए के द्वारा किया गया एंड एडवाइजरी हेड जो कि डेनी के डेविस है एंड यह इनके इनके गवर्नर बेसिकली अपॉइंट किए जाते हैं आर्टिकल 153 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य ने भारत का पहला वर्ल्ड सिल्क सेंटर स्थापित करेगा? सो यह उड़ीसा है जहाँ पे फर्स्ट इंडिया का फर्स्ट वर्ल्ड सिल्क सेंटर स्थापित किया जाएगा। उड़ीसा की बात करें तो सीएम नवीन पटनायक है एंड गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर है। नेशनल पार्क की बात करें तो Simlipal national park, Bhitarkanika national park and Chilka wild life sanctuary and एक चिल्का लेक भी है जो कि यहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट बारीपाडा नेशनल पार्क जो है वह उड़ीसा का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। एंड यह प्रोग्राम की बात करें तो यह लॉन्च किया गया है भुवनेश्वर में। एंड प्रोजेक्ट कॉस्ट की बात करें टोटल लागत इस प्रोजेक्ट का तो 1342 और 1342 करोड़ रुपीज रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस अंतरिक्ष एजेंसी के साथ इसरो ने संयुक्त पृथ्वी अवलोकन उपग्रह मिशन के लिए निसार विकसित किया है? सो यह नासा के साथ मिलकर इसरो ने इस निसार सैटेलाइट को लॉन्च किया और करेगी। निसार की बात करें तो it is a earth observation mission, means कि जो भी गतिविधियाँ अर्थ पे हो रही है उसको इससे मेजर किया जाएगा, देखा जाएगा। एंड यह लॉन्च किया जाना है 2022 में। इसका मेन पर्पज है measure earth changing ecosystem. So basically ecosystem में क्या चेंज आ रहा है उसको यहाँ पे अध्ययन किया जाएगा इसके तहत। नासा की बात करें तो national aeronautics and space administration इसका फुल फॉर्म। एंड आमतौर पे आपको एग्जाम्स में इसके फुल फॉर्म देखने को मिलते हैं, सो आप लोग इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस बैंक ने महिलाओं, महिला उद्यमियों के लिए विकास आशा ऋण योजना शुरू किया गया है? सो यह कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक है, उनके द्वारा इसे और इसे लाया गया इस स्कीम को विकास आशा, लेकिन बेसिकली वुमेन इंटरप्रेन्योरशिप को हेल्प करेगी। इस एंड इस स्कीम की तहत की बात करें तो इसमें 10 लाख तक का लोन प्रोवाइड किया जा सकता है। एंड इनके स्पॉन्सर्ड बैंक सिंडिकेट बैंक है। And first RRB of India की बात करें तो प्राथमा बैंक जो है रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? सो यह हाल ही में राजस्थान जो है वहाँ पे इसे सॉरी सॉरी यहाँ यह उत्तराखंड जो है यहाँ पे इसका इनॉग्रेशन किया गया।
First heli centre, forest heli centre को उद्घा, उद्घाटन उत्तराखंड में किया गया। एंड इनोग्रेशन की बात करें तो रानीखेत में किया गया है and inaugurated by Joginder Bisht, Joginder Bisht है उनके द्वारा इसका इनोग्रेशन किया गया। एंड इसका थीम रहा be silent, go slow, think less and feel more. ठीक है, उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के जो सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत है एंड बेबी रानी मौर्य यहाँ के गवर्नर है। Jim Corbett national park, Rajaji valley of flower national park जो कि, और नंदा देवी नेशनल पार्क जो कि यहाँ पे उत्तराखंड का फेमस नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो एनएसडीसी ने युवाओं में डिजिटल वित्तीय सुरक्षा साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ सहयोग किया है? साक्षरता को बेसिकली इसमें प्रोवाइड करना है और digital finance literacy among youth को लाना है। सो बेसिकली यह सही पे जो है उसके द्वारा इस प्रोग्राम को लाया जाएगा और प्रमोट किया जाएगा डिजिटली, ताकि जो भी लिटरेसी है यूथ में बांटा जाए और प्रोवाइड किया जाए। एनएसडीसी की बात करें तो नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन इसका फुल फॉर्म है। फॉर्मेशन इसका 2008 में किया गया था। And MD and CEO की बात करें तो मनीष कुमार है। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमा सड़क संगठन ने उत्तराखंड में किस नदी पर 200 फीट का ब्रिज ऑफ कंपैशन बनाया? So B R O has built 200 feet the bridge of compassion of which river in Uttarakhand. So यह ऋषि गंगा जो है उत्तराखंड में स्थित है, वहाँ पे दो, दो सौ फीट लंबा ब्रिज का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट रैंक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है तो India rank 71 in U N C D A T B to C e commerce index 2021 के लिस्ट में इंडिया का रैंक इकहत्तर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने महिला उद्यमियों के लिए स्टार्टअप्स उन्नत लॉन्च किया? सो ये H D F C bank जो है उसके द्वारा वुमेन्स के लिए स्टार्टअप्स उन्नति स्कीम को लॉन्च किया गया है। इंपॉर्टेंट डेज की बात करें तो थर्ड जनौषधि डे जो कि 7 मार्च को मनाया गया एंड इसका थीम रहा सेवा भी रोजगार भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेनमार्क भारत के किस राज्य में डेयरी क्षेत्र के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा? So Denmark will be set up centre of excellence for dairy sector in which state of India. So यह राजस्थान जो है यहाँ पे इसको लॉन्च किया जाना है। एंड मिशन शक्ति की बात करें तो यह लॉन्च किया गया उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा for strengthening self help group. Self help group जो है उनको और मजबूती प्रदान करने के लिए मिशन शक्ति लाया गया उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुक से रिलेटेड है एंड हाल ही में कौन सा बुक किसके द्वारा लिखा गया, ऑथराइज किया गया, उनके बारे में हम बात करते हैं। So dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani's Triumph written by Anant Vijay. Anant Vijay के द्वारा इस बुक को लिखा गया। And the second one is the Frontier Gandhi my life and struggle autobiography of Abdul Khan Abdul Ghaffar Khan आ, का जो हिंदी और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है इम्तियाज़ अहमद साहिबजादा के द्वारा, ठीक है। एंड फ्रंटियर गांधी खान अब्दुल खान अब्दुल गफ़ार खान को कहा जाता है, ठीक है। एंड यह पब्लिश्ड रोली बुक्स के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन में योनेक्स स्विस ओपन 2021 का महिला एकल में रजत पदक किसने जीता है? सो यह पीवी सिंधु के द्वारा हाल ही में जीता गया। एंड इसमें मेंस की बात करें तो विनर रहे विक्टोर एक्जेलॉन, जो कि डेनमार्क के प्लेयर हैं, उन्हें और, और उन्होंने इस अवार्ड को जीता। एंड वुमेन्स विनर की बात करें तो कैरोलिना मारिन जो है स्पेन के खिलाड़ी टेनिस के, उन्होंने जीता। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एंड इसका पीडीएफ जो है विद द आंसर्स आपको telegram पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो जो भी स्टूडेंट telegram को ज्वाइन ज्वाइन नहीं किए हैं आप लोग ज्वाइन कर लें एंड पीडीएफ वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर, कर सकते हैं। सो फिलहाल इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सो आज के लिए बस इतना ही। That's all from my side. Thank you and have a nice day.